अरे पहले तो लोग कहें कि कितनो हुई है अहिर सयाना लोरकी छोड़ डियर डियर गोपी सब ढूंढे मिले नहीं कांधा डियर। डियर कांधा वेंट भयो तब रो रही राधा। में लिखे थे how built railway wagon in this fear quietly listen to my dear. How built railway wagon पर
ये समझ में आता है कि बिरहा बिहारी गुरु से चली और चंद्रिका से चली।
नमस्कार प्रणाम, मैं हूं संतोष और आप देख रहे हैं Soul Up hindi. दोस्तों, बिरहा जगत के कलाकारों के इंटरव्यू के सफ़र में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और मैं आज उस जगह पर बैठा हूं जहां से बिरहा जगत की नींव रखी गई। चंद्रिका कवि जी का नाम हर बिरहा की लाइन में बिरैया बड़े अदब से लिया करते हैं। आप लोग जानते ही होंगे उनको, और उनको कौन नहीं जानता है। और उनके घर पे आज मैं हूँ और उनके बड़े बेटे हमारे साथ मौजूद हैं और उनके छोटे भाई। तो इन्हीं लोगों से हम बात करेंगे और उनके बारे में कुछ जानेंगे। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत स्वागत भैया, हमारे तरफ से सबके राम राम प्रणाम।
तो ई हमरे दर्शकन के मतलब थोड़ा सा अपना परिचय दे दी।
हम लाल बहादुर यादव मोहम्मदपुर स्वर्गीय चंद्रिका कवि के छोटे भाई। हम लोगों का हमारे दाहिने बगल है हमारे बड़े भतीजे चंद्रहास यादव, बाएं तरफ आप पत्रकार महोदय। और
अच्छा, ये अ, म, हम पूछेंगे आपसे कि मतलब जब आप उनके साथ कितना दिन से थे चंद्रिका जो कवि जी?
तो कवि जी का जन्म भादो महीना कृष्ण पक्ष जन्माष्टमी के दिन वो पैदा हुए थे, ठीक बारह बजे रात को।
अच्छा।
और ये पढ़ाई प्राइमरी स्कूल से शुरू किए और बीए तक पढ़ाई किए। और जब ये हाई स्कूल फर्स्ट ईयर में थे तो लेखनी शुरू कर दिए।
हम्म,
तो घर वालों के यही हुआ कि अरे यार बिरहा लिख रहे हैं, पढ़ लिख कर कोई अच्छी नौकरी या अच्छी सर्विस करते। त्रिदंडी स्वामी महाराज आए थे, वो बक्सर उनका निवास स्थान था। उनसे हमारे बड़े बुजुर्ग हमारे पिता के चाचा जी बोले कि महाराज ये तो बिरहा लिख रहे हैं, कहें कोई बात नहीं चौधरी, ये तो बहुत आगे आदमी जाएगा, बहुत तेजस्वी लड़का है।
हम्म,
तो कहें बोले कि बेटा एक कोई आरती लिखो। तो वही स्वामी जी की आरती लिखे हैं कि जगमग जगमग ज्योति जगी है, गुरुवर आरत होने लगी है, तिनके भवन पलक सिंहासन, तेहि पर राजत जगत प्रकाशन। आज वो पंथ में त्रिदंडी स्वामी के ये आरती आज भी गावल जाले, स्वर्गीय चंद्रिका कवि की लेख हो।
हम्म,
एकरे बाद बिरहा जगत में जब इंटर में गए तो एकदम छा गए बिरहा जगत में। तो वहाँ एक बार खिलावन पुजारी और पारस का दंगल खरौना में था, तो हम लोग साथ में छोटे थे, पाँच में पढ़ रहे थे, उनके साथ गए। हमारे यहाँ से नैया से एक नैया आदमी गए थे खरौना में। तो वहाँ पारसनाथ एक बिरहा गाए कि लड़ गई रामचंद्र से सीता के नजरिया, जनक के फुलवरिया में ना। तो कवि जी खिलावन के चौकी पर बैठे थे, तो वो खिलावन बोले कि क्या कभी हम क्या गाएं यार। तो तुरंत प्रेजेंट ऑफ माइंड टेरी लिख दिए कि तरसै रामचंद्र बिन सीता के नजरिया, रावण के फुलवरिया में ना। तो कवि जी के स्वयं सरस्वती बास थी।
हम्म, मतलब इधर बिरहा हो रहा है और इधर लिख देते।
हाँ, हाँ, लिख दिए। हाँ, तो उनको स्वयं सरस्वती बास थी। ऋषियों महर्षियों का वरदान भी उन्हें था। उनके गवर्नमेंट नामनी से मथुरा मास्टरी में ट्रेनिंग करने के लिए ऑफर आया, वहाँ नहीं गए। एम टी पी सी में नौकरी कर रहे थे, चालीस हज़ार रुपया महीना मिल रही थी, वहाँ से भी छोड़कर एकदम बिरहा में रम गए। हाँ, और इतना बिरहा में रम गए कि कलकत्ता, बम्बई, दिल्ली, धनबाद, झरिया, हर जगह आदमी। और उस टाइम फ़ोन वगैरह नहीं था, कार्बन लगाकर दस दस कार्बन लगाकर बिरहा लिख कर और पोस्ट ऑफिस से गवैयों को भेजते थे।
अच्छा, पोस्ट ऑफिस से कहीं दूर दूर के लोग रहते थे उनको भेज देते।
हाँ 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 हाँ, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, मद्रास, ये चिट्ठी चलती थी।
पहले चिट्ठी चलती थी ना, टेलीफोन नहीं था।
हाँ,
हाँ, तो वहाँ भेजते थे तो लोग उनका बिरहा गाते थे।
बिरहा गाते थे।
हम्म, तो आप उनके साथ रहे तो आपने भी कुछ मतलब गाया वाया कभी कि नहीं?
हाँ,
मतलब मज
हम लोग भी रहते थे, थोड़ा बहुत गाते थे, साथ में रहते थे, बिरहा की जानकारी थी, छंद, ककहरा, रस, हर चीज़ का उनके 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 पास चित्र चंद्रिका की किताब बनाए थे, वो मन्नू डॉक्टर के पास है।
हम्म,
आप देखेंगे तो कहेंगे कि हाँ कोई आदमी बनाया हाथ से पूरा। कलाधर छंद, नागबंद छंद, कपाट बंद छंद, अर्ध कपाट, माने छंद अट्ठारह ठो होला, अट्ठारह का अलग अलग अर्थ होला। जैसे अंग्रेजी में टेंस होला, टेंस का अलग अलग होला, तैसे छंद में अलग अलग, रस नौ ठो होला। तो हर चीज़ का उनके ज्ञान रहल कवि जी के।
हम्म।
हाँ,
तो आपको भी लिख के दिए थे गाने के लिए कि नहीं?
खूब दिए थे।
अच्छा।
और वो अंग्रेजी के भी गाना लिखते थे ना।
हम्म,
एक लिखे थे कन्हैया जी के बारे में जब गोकुला छोड़कर मथुरा में चले गए तो वो लिखे थे चार लाइन की हियर दियर गोपी सब ढूंढे मिले नहीं कान्हा डियर, डियर कान्हा वेंट भये तब रोए रही राधा फियर, फियर राधा रोए कहें प्रभु देजा थोड़ा लव सियर, सियर लव का करो फैसला टेर बसुरिया आ हियर।
हम्म।
हर माने प्यार होता है।
हम्म।
कवि जी की लेखनी थी।
हम्म।
गिनती की बिरहा लिखे थे। शून्य नौ नब्बे छः एक सात और सात एक मिलित तो सात एक अट्ठानवे एक आठ एक निन्यानवे निन्यानवे एक सौ। ये तो बिरहा की शुरुआत है। टेरी में लिखे थे। पैंसठ पाँच पाँच पचहत्तर छः इक्यासी बयासी छः अट्ठासी दो नब्बे पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह पाँच पाँच पच्चीस पच्चीस छः इकतीस पाँच छत्तीस चार चालीस बयासी छः अट्ठासी दो नब्बे सत्तर तीन तिहत्तर तीन तीन उन्यासी बयासी छः अट्ठासी दो नब्बे। ये उनका लेख है।
अच्छा, गिनती को भी बिरहा।
हाँ, हाँ हाँ, अंग्रेजी में लिखे थे। How built railway wagon in this fear quietly listen to my dear. How built railway wagon के पेटरिया मोटरिया पुर्जे पुर्जे से बनी। छायावाद लिखे थे कि बाला विश्व मोहिनी गजब जमानी पाई हर जाई पौने आठ हो गई घड़ी पर कल्पना छायावाद था। ये जीव का कल्पना किए थे।
अच्छा, वो जो अंग्रेजी में लिखे थे वो आपने गाया था कि अ, कोई गाया था दूसरा?
रामदेव जी गाते थे, हर गवैया गाते थे, जो पाता था सब गाता था। ये तो दंगली गाना है, दंगल में गाया जाता है ना,
मतलब, अ, जैसे कंपटीशन होता है वो।
हाँ, कंपटीशन में।
कंपटीशन। हाँ, कंपटीशन का ये सब गाना है। कंपटीशन छायावाद में है। लिखले हुए कि दमकन लगी सिला कण कण में उमगी लाली दिवाली किसके नाम से जली। गाता बिरह गीत मजगून उठी सहनाई आई मिलन की बेला ए सखी। ये गाना में पूरे सिनेमा का नाम उनके समय तक जितना सिनेमा बनल रहा ये बिरहा में पूरे सिनेमा का नाम आयल रहा। गाता बिरह गीत गूंज उठी सहनाई आई मिलन की बेला, ये सब सिनेमा चलत रहे।
हम्म।
ऐसे तर्ज धुन चौक में पूरे सिनेमा का नाम दे देले रहे। तो उनका
बहुत ही, बहुत ही महान कवि थे। अब बताया जाता है कि जो बिरहा की नींव रखने वाले कवि थे वही।
हाँ बिरहा की नींव रखल। पहले तो लोग कहें कि कितनो हुई है अहिर सयाना लड़की छोड़ न गई है गाना।
हाँ।
बाकी चंद्रिका कवि की देन है कि बिरहा के सिनेमा के पर्दा पर पहुंचा दें। सिनेमा के पहले चरण में रामदेव जी गौलन कि मेरे भैया वतन के सिपाही हम किसानी करावल करीला, आन पर खून भैया बहावें हम पसीना बहावल करीला। भैया के हाथे बंदूक सवरिया सोहे, हमरे हाथे बीचे फौड़ा कुदरिया सोहे। भैया खून के टीका लगावें माथे हो, हम तो माटी के सवारी अपने हाथे हो। भैया के माथे सिंह जंगी केसरिया सोहे। यही ते ते लाइन लिखे थे तो पूरा बिरहा बा। अब तो यहाँ पूरा इतिहास गाँव में तीन महीना लगी।
हाँ, हाँ।
हाँ
जो उन्होंने लिख दिया वही आज लोग भी कभी लिखते हैं और गाते हैं।
हाँ, और यही यही बिरहा रामदेव जी और भैया एक चारपाई पर सोते थे।
हम्म,
एक कालिका मास्टर थे लीलापुर के, उनकी टीम बच्चों का गाना पहले टूर्नामेंट होता था, सर्किल होता था, मंडल होता था, सर्किल जीतकर मंडल में जाता जाना था।
हम्म,
एक विजय लाल सिकंदरपुर का लड़का था, उसका अभी अभी सब डेथ हो गया। दोनों को तो ये कवि जी मुँह जबानी रजाई ओढ़ के सुतल रहना। हम कहली कल का मास्टर आल उनके लड़कन के लोकगीत चाहत ह, कहना मास्टर साहब लिखा हम बोलत है, और ये लोकगीत लिख बोल दहना, रजाई ओढ़ के सुतल रहना।
हम्म, हम्म। अच्छा, रजाई के अंदर से बोल दिए।
हाँ, बोल दहना मास्टर साहब लिखा। हाँ, ये लेखनी उनकर सरस्वती के बात रहा।
हम्म। उनके लेखनी में सरस्वती बसती थी और वही अ, जो है कि बता रहे हैं कि रजाई के अंदर से उन्होंने ल- बोल दिया और लिख।
हाँ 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 हाँ। एक बार आपसे हम बता देते ही कि बनारस में बिरहा रहल रामदेव का हीरा से, हीरा के पुरस्कार मोदी जी दिले रहन।
हम्म,
हीरा मामूली गवैया ना रहन।
पद्मश्री से सम्मानित कल गल।
हम्म,
हीरा लाल से रामदेव का बिरहा रहल। बिरहा एक गौना फौजी का, रामदेव बिरहा पर बिरहा रहा। पहले बिरहा पर बिरहा होखा। हमारे यहाँ खोहारा लोगों नहीं ना कहना जे एक ठे बिरहा पर रामदेव हीरा के बिरहा पर बिरहा ना गौन ह। यहाँ से बैग किताब उठौने जाके हनुमान जी का मंदिर है, उस मंदिर पे सुतना वहाँ पंचवटी का स्थान है, अखाड़ा हमार हमरे आजा के टाइम का। वहाँ पांच पेड़ धरावल है के में आम नीम पकड़ी बर पीपर, पंचवटी का स्थान चौतरा उतरा उस दिन सुतना और सोचे लगना ये यार कौन बिरहा हीरा गौल रामदेव बिरहा पर कट गई।
हम्म,
तो कहना जो पेड़वा पे एक ठे बानर बैठल रहल, हमार माई आइल, कहले जी हइये बिरहा लिखत लिख हम बतावत है। कहले अरे पगड़ी तय अनपढ़ का बतेबी बिरहा, कह लिख नहीं बनरा से कटाई।
तो हम लिखे लगली और कहें जब छाप देवे के भल तो हमार नींद खुल गई, अखाड़े का अपन छाप देवे के भल। तो वह बिरहा लिखना ना कि निर्मला राखी बांधे भैया के कलैया लड़ैया बीचे जईबा बिरना, फौजिए के बिरहा रहा। तो ऐसा ऐसा उनका लेख भैया और चालीस साल के अवस्था में गुजर गई और कहना जब हमसे, हम तो संग ही उनके हमेशा रहे, जे बहादुर एक आपदा हमारे ऊपर चालीस साल पर आई, अगर ये आपदा टल जाए तो हम अस्सी साल जियब, नहीं तो चालीस साल में हम गुजर जाब। हाँ, हमसे स्वयं बतौले रहना, ये कोनो बतंगड़ बात ना है। हाँ, बिजली उजली बत्ती वो घड़ी ना रहा, कहें जे तनी लालटेन धराए के साफ उफ करके हमारी मुतारी रख दिया, सलाई लालटेन में खोस दिया, तनी सुरती चार बीरा बनावा तो हम सुरती बनाए के कहें पुड़िया में रख के मुतारी रख दा, सुतल है रख दें। और जब रात को उठी तो देखें जी भैया बिरहा लिखत हुआ, और जैसे जैसे तर तैसे तैसे हाथ फेर फेर के बिरहा लिखा, बाकी हमन बोलल ना जाए कि भैया घड़ी मूड में हम बिरहा लिखत हुआ।
हम्म।
हाँ, और राइटिंग तो राइटिंग इतना सुबह अथु सुंदर जे के टाइप का करियो राइटिंग के। डायरी के इतना डायरी का पन्ना होला, ये बगल ये बगल में बिरहा पूरा कर दे, उतना बिरहा गवाले कैसेट के साठ मिनट के देखत होबा। तो वो एक पुरुषार्थी जी पैदा रहन भैया। आ ये मोहम्मदपुर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति मरल रहन तो एक महीना खबर लगल, बाकी मोहम्मदपुर के देश विदेश जान गए।
अच्छा अच्छा, तो मतलब आपके परिवार में फिर एकरे बाद आप आपके कुछ सिखौना, आप भी कुछ गौनी, लेकिन ओकरे बाद से कोनो लड़का निकले नहीं है?
हाँ, हाँ। नहीं है, एक ठे लड़का तन में नहीं निकलत है, अगर निकल जाई तो। हाँ, यहाँ वाह लोरू।
अच्छा, अभी मतलब ये लड़के के लड़के हैं।
हाँ, एक ठे अपन आपके गाना सुना जाता लाले लाले गैया वाली चाँप के। हाँ, हाथ बढ़ाए के गाजा
हम्म, सुना दो, सुना दो।
लाले लाले गए चला पे बकना और तुम मुठिया छते बकना दूध।
हाँ, नमो नमो बिंदेश्वरी वाला,
हम्म
नमो नमो बिंदे छरी
नमो नमो जगदम
नमो नमो जब दोनों की कार रही माँ करती नहीं बिलम।
करती नहीं।
हम्म
हाँ, नैया फसल।
नैया फसल माता धारे तोरे छारे
हम्म।
हाँ, चंचल लोरू।
पुकारा।
हाँ हाँ, अब यही के बिरहा सिखवत है।
अच्छा, इनको सिखा रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, यही के लड़का के।
ये आपके पोते हैं?
हाँ, हमारा पोता हुआ। हाँ, और इनके बड़ी श्रद्धा बा जब हम बिरहा गाइब।
हम्म हम्म
हाँ, अगर अथू में वहाँ स्कूल में जाना तो मास्टर उस्टर माइक थमा दी हैं। हाँ, तो गावल ना।
हम्म, नहीं, अभी इतनी छोटी सी उम्र है लेकिन इसके अंदर है कि नहीं हमको गाना है।
हाँ हाँ, गाना है हमको गाना है।
नहीं तो इतने छोटे लड़कों को अगर आप बोलेंगे तो डर जाते हैं, नहीं बोलते हैं यार।
<laughs> हाँ, डर जाते हैं। हाँ हाँ हाँ, यह बात है भैया।
अच्छा, और हमारे साथ उनके जो चंद्रिका कवि जी थे, उनके बेटे हैं, बड़े बेटे, उनसे हम जानेंगे उनके बारे में कुछ। तो स्वागत है आपका।
नमस्कार भैया।
आप अपना परिचय दे दीजिए थोड़ा सा।
हम स्वर्गीय चंद्रिका कवि जी के बड़े सुपुत्र चंद्रहास यादव।
तो ये बताइए कि आपने अपने पिताजी से नहीं कुछ सीखा या उन्होंने नहीं कहा कि नहीं आप भी जैसे?
नहीं, उस समय हम बहुत छोटे थे।
अच्छा, आप छोटे थे, कितना उम्र रही?
हाँ,
एक दो में पढ़ता है।
कक्षा तीन में पढ़ रहे थे,
अच्छा, कक्षा तीन में पढ़ रहे थे तभी उनका मतलब डेथ हो हम्म।
तभी उनका देहांत हो गया। हाँ, ये है कि जब बड़े हुए, जस जस बड़े हुए, उनके बारे में जब जानकारी मिली हमारे चाचा के चलते और गांव के चलते, ये समझ में आता है कि बिरहा बिहारी गुरु से चली और चंद्रिका से चली गई। आदमी चला जाता है, कीर्ति अमर होती है। आदमी चला जाता है, कीर्ति अमर होती है। सावनी गुजर जाने पर जल की कदर होती है। तो एक महान अलौकिक पुरुष थे। जब तक आदमी रहता है उसकी कदर नहीं होती है कि नहीं ये क्या चीज़ है, उसके जाने के बाद उसकी कदर मालूम होती है।
आज हम भी कहीं ना कहीं पहुँचे हैं यहाँ पर तो उनकी कीर्ति को जानकर और पहचान कर ही हम यहाँ आए थे कि नहीं वहाँ पे चलेंगे उनके घर पे तो लोगों से मिलेंगे और उनके बारे में जानेंगे। और उनके जो छोटे भाई हैं उन उन्होंने बताया ही सब कुछ। और ये मतलब उनके बेटे हैं और इनसे भी एक छोटे और हैं भाई हैं, लेकिन ये लोग इतने छोटे थे तभी उनका देहांत हो गया।
हाँ, हमारे छोटे भाई हैं।
चालीस साल की उम्र में उनका देहांत हुआ था, है ना?
हाँ।
चालीस साल की उम्र में उनका देहांत हुआ, तब ये लोग बहुत छोटे थे। लेकिन जब ये लोग बड़े हुए तब अपने पिता के बारे में लोगों से जानना शुरू किया है।
हाँ,
लोग कहते थे कि नहीं अरे बहुत बड़े थे।
बहुत अच्छे लेखक थे, बहुत बढ़िया लिखते थे। सन बहत्तर में बांग्लादेश की लड़ाई हुई थी, उस पर एक गाना लिखे थे। उसमें एक शेर लिखे थे कि मरना तो है सभी को लेकिन मरो कदर से, मरना तो है सभी को लेकिन मरो कदर से, सम्मान सदा पाओ दुनिया की इस नज़र से। मरे बदे ते दुनिया में सब ही आयल है, लेकिन कुछ ऐसा मरा जेके सब जाने कि नहीं मरल हो।
आज भी लोग उन्हीं के नाम से आपको जानते हैं, बहुत लोगों से संपर्क भी है आपका, आप ही बता रहे थे।
हाँ, बिरहा जगत में उन्हीं के नाम से जो है कि जितना भी परिचय है जी, जहाँ भी मैं जाता हूँ उन्हीं के नाम पर जाता हूँ। हाँ।
तो आज मैं था जो बिरहा जगत के महान कवि लेखक चंद्रिका कवि, जिनका नाम बिरहा की लाइन में जरूर आता है।
हाँ।
बिरहा की लाइन में जब अंत करते हैं लोग
हाँ हाँ हाँ
हाँ।
हैं तो आता है चंद्रिका कवि का नाम।
हाँ हाँ। हाँ।
जी हाँ। बे, बे, कोई भी बिरहिया, गणेश गुरु के अखाड़े में कोई भी कलाकार बिरहा गाता है तो चंद्रिका गुरु जी का नाम जरूर लेता है।
इतने महान कवि थे।
तो आपने जाना इनके विचारों को हमारे चैनल के माध्यम से, हमारे वीडियो के माध्यम से, और उनके जो चंद्रिका कवि जी के छोटे भाई थे, इन्होंने भी बिरहा गाया था, उन्होंने दिया था लिखकर, कुछ कुछ दिन तक गाए थे आप भी,
हाँ हाँ। हाँ हाँ हम हाँ कुछ दिन तक गाए थे।
कुछ दिन गाए थे, तो छोड़ दिए मतलब ऐसे ही अचानक कि?
हाँ हाँ। दांत तो टूट गल अब सत्तर साल का उम्र हो गई की बल गावत की बल धावत की बल घोर कुदावत।
हम्म,
हाँ पुरनिया खिस्सा न कह गए हुआ।
तब मतलब चेला कोई ना निकाले आपने, मतलब चेला किसी को?
चेला तो केहू ना निकल हुआ दू एक जैसे जौनपुर का भैया लाल हुआ जौनपुर का गुड्डू यादव हुआ एक प्रमोद यादव गावत ह।
हम्म, हम्म,
हाँ ओके एक ठे गाना लिख के देले ही यूट्यूब पर हमारे गवल का डाल देले बा।
हम्म।
हाँ हाँ यही तरह। हाँ लिखल करीला।
अच्छा, थोड़ा बहुत आप भी लिखते हैं। हम्म,
हाँ हाँ थोड़ा बहुत वही में लइकन के लिख के देहल करीला जैसे टूर्नामेंट में जाए के बा छब्बीस जनवरी के गावे के बा पंद्रह अगस्त के गावे के बा।
हम्म, अच्छा,
हाँ।
हम्म।
तो अभी भी थोड़ा बहुत गीतें लिखते हैं, गाना तो सत्तर साल की उम्र हो गई बता रहे हैं, तो अभी भी लिखना इनका चालू है और अपने पोते को सोच रहे हैं कि निकले इस लाइन में, और हमारी शुभकामना है कि साथ कोई इस परिवार से ज़रूर आगे निकले इस लाइन में, ताकि नाम हो, उनका नाम जो है ऐसे ही अमर करे।
हाँ आगे बढ़े।
हाँ, तो बस इस वीडियो में इतना ही। बिरहा कलाकारों का इंटरव्यू का सफ़र ऐसे ही चालू रहेगा और जारी रहेगा, हम जाते रहेंगे लोगों के पास। तो आज का सफ़र यहीं तक, बस इस वीडियो में इतना। अगली वीडियो के साथ हम जल्द उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।